कि अधिया साथ के अध्याए स्वागत हैं हमने आपके हिंदी विशे के अध्याए 1 से लेकर 6 तक सभी की अभयास प्रशन बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिये हैं वो सब क्लासे आप चैनल की प्लेइलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं आज इस क्लास में हम अध्या साथ गजल के अभ्यास प्रशनों के उत्तर जानने की कोशिस करेंगे तो चलिए क्लास हम सुरू करते हैं देखें पहला पिशन आपके सामने दिया गया है आखिरी सेर में गुल मोहर की सर्चा हुई है क्या उसका आश्य एक खास तरह के फूलदार व्रक्स है या उसमें कोई सांकेतिक अर्थ नहीं थे समझा कर लिखे हमें जो आखिरी इस चेप्टर का जो शेर दिया गया है उसमें गुल मोहर नाम के एक व्रक्स की सर्चा हुई है तो क्या यहाँ पर उसका आश्य एक खास तरह के फूलदार व्रक्स है या पिर उसमें कोई सांकेतिक अर्थ चिपा हुआ है वो हमें समझा कर लिखना है तो देखे इसका उतर क्या होगा गुल मोहर एक फूलदार व्रक्स है और यह सांती परदान करने वाला होता है कभी ने इस सब्द का यहाँ विशेस अर्थ के लिए परियोग किया है मनुस्य अपने घर में सांती और मानवियो गुनों से युक्तो कर रहता है कभी ने यहाँ पर गुल मोहर जो सब्द है उसका एक विशेस अर्थ में प्रियोग किया है तवी कह रहा है कि जो मनुष्य है वो अपने घर में सांती और मानविय गुणों से युग तोकर रहता है यदि उसे बाहर रहना पड़े तो भी वह सांती वह मानविय गुणों को ही बना कर रखे इससे समाज की वैवस्ता भी बनी रहेगी और और आजकता की इस्तथी भी उत्पन नहीं होगी कभी कहना चाहता है गुल मुहर के माद्यम से कि जिस परकार गुल मुहर का वन जो वरक्स है वो एक सांती परदान करने वाला वरक्स होता है उसी तरह जो मनुष्य है वो अपने घर में जीस तरह सांती और मानुविय गुनों के साथ सुक्स के साथ रहता है आराम से सांती से जीवन यापन करता है उसी तरह यदि उसे कभी एक बार अपने घर से बाहर भी रहना पड़े तो वहाँ पर भी वही घर जैसी सांती और मानुविय गुनों को बना कर रखना चाहिए ताकि समाज के साथ साथ वहाँ पर किसी प्रकार की और आजगता के विस्तती उत्पन न हो और समाज की वैवस्ता भी बनी रहे ठीके आगे बढ़ते हैं पहले सेर में शिराग सब्द एक बार बहु वचन में आया है और दूसरी बार एक वचन में कौनसा सब्द शिराग सब्द तो अर्थव पावे सौंदर की धर्ष्ट्री से इसका क्या महत्व है तो इसका उत्र क्या होगा देखें जब कभी एक घर के लिए चिराग यानि अनेक दीपक तैथा की बात करता है जब कभी एक घर के लिए अनेक दीपक यानि चिरागों की बात करता है तो केवल योजनाओं में दिखाए गई सुनारे खवाबक की और संकेत करता है जब घर के अनेक चिरागों या दिपक की बात करता है तो ऐसी स्तती में वो केवल योजनाओं के अंदर दिखाए गए सोनारे खवाबक की और संगेत करता है और दूसरी पंक्ति में वो इसपश्ट करता है कि सब जो बाग दिखाने वाली इस योजना को करानवित करने के समय दसा ये है कि एक पूरे सहर के इससे में एक शिराग भी नहीं आया है और कावे सौंद्र की दस्ट्री से शिरागों के बदले शिराग का नच मिलना ये क्या है चमतकारी प्रयोग है जो साब्दिक कम और अर्थ पूर्ण चौंद्रय अधिक विखेर रहा है तो इस तरह जो छिराग एक वचन में आया है और जो बहु वचन में आया है उन दोनों के अर्थ और कावे सुंद्र में क्या है अंतर है दोनों अलग अलग सब्दों के लिए यहाँ पर प्रयुक्त हुए है ठीके अगला प्रशन है आपका गजल के तीसरे चेयर को गोर से पड़े यहाँ दूसेंद्र का इसारा किस तरह के लोगों की और है तो तीसरे चेयर में कभी ने उत्साहिन दीन हिन याने गरीब लोगों की और संगेत किया है जो हर इस्तती को आसानी से सिविकार कर लेते हैं वे अन राजनेतावा अपसर साही जनता की इसी उद्यासिंता का लाप उठा कर उनका क्या करते रहते हैं? उनका सोसन करते रहते हैं. ठीके? अगला आसे इसपष्ट करें. तेरा निजाम है सिल्द जुबन सायर की ये एतियात जरूरी है इस बहर के लिए तेन पंक्तियों का आपको आश्य बताना है. तो कवी दुस्यंत ने वरतमान सासन व्यवस्ता के चलते बुद्य जीविवर्ग की बैबित व्यवस्ता पर क्या करा है? प्रकाश डाला है. कि सासन अभी कमने जो सासन कर रहे हैं, जो राजनेता या नेता लोग हैं, वो अपनी कमियों को सुनने के लिए त्यार ही नहीं है. अतब वह सायरों और कवीों के मौ सिल सकता है. कवी इसपष्ट करता है कि मौ बंद कर लेना वह साफदानी भरा कदम है, जो एक सायर के द्वार अपनी गजल के लिए उठाया गया है. मुख रहकर रचना को अंजाम देना सायर की विवस्ता और समय की मां दोनों ही है. कि यदि एक कवी या सायर मुख रहके कोई रचना को अंजाम दे रहा है, तो वो उसकी विवस्ता भी हो सकती है और उसकी मजबूरी भी हो सकती है, पर समय की मांग भी हो सकती है. ठीके? अगले गजल के आसपास वाले प्रशन है. पहला प्रशन है, दूसे अं बदलाव चाते हैं, उसकतन पर विचार करना है. तो कभी बदलाव के पक्स में हैं, वह जनता, समाज, सासव, प्रसासन, वह मानव के मुल्यों में आई गिरावट से क्या है? चिंती थे. और उसमें वह क्या चाते है? उसमें वह बदलाव चाते हैं. आज पूरी राजनेति व्यवस्ता क्या हो चुकी है? ब्रश्टा चार से और प्रो थे बिल्कुल ब्रश्ट हो चुकी है. और जो आम व्यक्ती है, वो बिल्कुल निरास हो चुका है. अथा यता सक्ती रहने का आधी बन चुका है, और वो मान चुका है कि अब कुछ भी बदलने वाला नहीं है, य अगला हमको मालूम है कि जन्नत की अकिकत लेकिन दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। दूसेंद की गजल का सोथा सेर पड़े और बताया कि गालिब के उप्युक्त सेर से वह किस तरह जुड़ता है। तो इन पंक्तियों के माध्यम से कभी क्या कहना चाहता है। यहां दूसेंद इस वर के न मिलने पर मनुस्य से ही दिल को क्या कर रहे हैं? धीरज दे रहे हैं। अगला प्रशन यहां दरखतों के साये में धूप लगती है। यह वाक्ते मुहावरे की तरह अलग लग प्रस्तितियों के अर्थ दे सकता है। मसलन यह ऐसी दालतों पर लागू होता है जहां इंसाब नहीं मिल पाता। कुछ ऐसी ही प्रस्तितियों के कलपना करते हुए निम्दान के अधूरे वाक्तियों को पूरा करना है। यह ऐसे नाते रिष्टों पर लागू होता है जिनमें प्यार नहीं होता यह आगे जोड सकते हैं। यह ऐसे विद्यालों पर लागू होता है जहां विद्या के नाम पर अविद्या दिखाई जाती है। यह ऐसे अस्पतालों पर लागू होता है जा इलाज की तरह इलाज की जगह रोग बढ़ता है और अगला यह ऐसी पुलिस व्यवस्ता पर लागू होता है जा सुरक्सा के बजाए भे मिलता है तो इस तरह इन कत्नों को आप एक मुहावरे के अरतने प्रियुक्ट करके पूरा बाद यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक कमेंट से और सब्सक्राइब जरूर करें आज के लिए इतना ही जय हिंद जय भारत